Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे the last ride together by Robert Browning. इसका पार्ट टू हम मैं लेके आया हूँ। पार्ट टू में जो लास्ट के फोर फाइव स्टेंजास बच गए थे उनका एक्सप्लेनेशन मैं करूँगा। ये आपकी स्पेशल इंग्लिश class 12th का सेवनटीन्थ लेसन है। तो चलिए शुरू करते हैं। सिक्स स्टेंजा से।
What had and brain, what hand and brain when never pair. यहाँ पर अपना फिलोसॉफिकल जो थॉट है, जो आइडिया है, उसको कंटिन्यू करता है पोएट और कहता है, वो आर्ग्यूमेंट करता है कि किस तरह से हैंड एंड ब्रेन, ब्रेन जो है यानी कि आपके हाथ और मस्तिष्क वो एक तरह पेयर की तरह कैसे काम कर सकते हैं। What heart like conceived and dared, what act proved all its thoughts had been, what will but felt the fleshy screen. कहने का मतलब यह है कि पोएट ये कहना चाह रहा है कि किस तरह से हाथ और ब्रेन जो है वो परफेक्टली पेयर होके चल सकते हैं, यानी कि एक साथ चल सकते हैं। इसका मतलब है कि जो इंसान के दिमाग में विचार आते हैं वो और उसकी एक्शन जो है वो ज़रूरी तो नहीं कि वो एक जैसी हो। अक्सर लोग ये सोचते हैं या वो करते हैं कुछ ऐसा जो कि परफेक्टली यानी कि बेस्ट मैनर में वो करने का प्रयास ज़रूर करते हैं, लेकिन जो एंड होता है वो सही तरीके से नहीं हो सकता है। उसी तरह से पोएट ये कहना चाहता है कि वो कभी भी, कभी भी उसने ऐसा कोई नहीं सुना है कि कोई भी एक व्यक्ति जो अपने थॉट को या अपने जो सेल्फ होता है उसको एक्सप्रेस करता है और वो ट्रू फीलिंग्स को एक्सप्रेस कर पा रहा है अपने हार्ट की। आगे वो एक क्वेश्चन करता है कि what will और desire ever took the bodily form of reality, कि जो हकीकत होती है हमारे, अ, बॉडी की और हमारे माइंड की, वो कभी भी जो है फ्लैशी स्क्रीन बोल रहे हैं, मीन्स हमारी बॉडी जो है वो जो फील करती है, क्या हमारा मस्तिष्क भी उस तरह से फील कर पाता है। नेक्स्ट लाइन में बोलता है we ride and I see her bosom heave. हम राइड कर रहे हैं, हम राइड कर रहे हैं और मैं देख रहा हूँ कि मेरी मिस्ट्रेस का जो बॉसोम मतलब जो सीना है वो हेव मीन्स इमोशंस के, लव के इमोशन से भर गया है। There is my, there is many a crown for who, for who can reach. और यहाँ पर वो बोल रहा है कि आज मैंने जो है वो क्या बात कर रहा है वो कि आज मैं, मैंने बहुत कुछ अचीव कर लिया। क्राउन्स मीन्स यहाँ पर हो रहा है रिवार्ड्स, मुझे लाइफ का सबसे अच्छा रिवॉर्ड जो है वो आज मिल चुका है।
Ten lines a statesman's life in each. कहने का मतलब है उसका कि जो स्टेट्समैन यानी कि जो नेता होते हैं, जो बहुत बड़े काम करते हैं, उनका पूरा जीवन जो है वो दस लाइन में डिस्क्राइब हो जाता है। और नेक्स्ट लाइन में वो कह रहा है कि the flag stuck on a heap of bones, और जो झंडा है किसी भी कंट्री का जो फ्लैग है वो होस्ट किया जाता है, तो कोई एरिया जीत कर अगर वहाँ पर वो झंडा होस्ट किया जाता है यानी कि फहराया जाता है तो वो लाशों के ढेर पर जो है वो फहराया जाता है। A soldiers doing what attains, और यहाँ पर वो एक एग्जाम्पल ले रहा है एक सोल्जर का और कहना चाह रहा है कि जो सोल्जर होता है उसको क्या मिलता है, जो सोल्जर है उसका वर्क जो है वो क्या अचीव होता है, उसको सिर्फ डेथ और सैडनेस ही अचीव होती है। They scratch his name on the abbey stones, और जो स्टेट्समैन है वो दस लाइनों में सब कुछ डिस्क्राइब कर देते हैं और उनका नाम जो है, जो सोल्जर्स है उनका नाम जहाँ वो मर जाते हैं और जहाँ पर उनको दफना देते हैं। एबे स्टोन मीन्स जो जहाँ पर उनकी कब्र होती है, तो कब्र का जो पत्थर होता है वहाँ पर उनका नाम सिर्फ वो लिख देता है। My riding is better by my by their leave, वो जो सोल्जर जो मर गए या जो शहीद हो गए, जो दुनिया को छोड़कर चले गए हैं, उनसे तो बेहतर मेरी ये राइड है। मीन्स वो कंपेयर कर रहा है उसकी लाइफ को एज अ लवर, कि वो एज अ लवर उसकी लाइफ जो है बेटर है किससे, उस स्टेट्समैन से भी और उस आ, उन सोल्जर्स से भी जिनको कुछ हासिल नहीं होता है, वो मौत के यानी कि वो heaps of you know dead bodies पर uh, झंडा फहराते हैं और खुश होते हैं, लेकिन मुझे तो जीते जी मेरा जो लव है उसके लिए उसके साथ लास्ट राइड करने का मौका मिल गया है।
नेक्स्ट स्टेंजा, सेवेंथ स्टेंजा में कहता है what does it all mean poet, well your brains beat into rhythm, you tell what we felt only you expressed. कहता है कि उस पोएट, जो एक पोएट बहुत कड़ी मेहनत करता है, क्वेश्चन उसके दिमाग में आता है कि उस पोएट की जो पोएम है उनके क्या मायने होते हैं, जो पीपल है वो क्या कहते हैं, जो लोग हैं पोएट से वो कहते हैं कि तुम्हारे ब्रेन में जो बीट्स आती है और जिनको तुम रिदम में पिरोते हो, ये सारे जो चीज़ें होती है, स्पीकर यहाँ पे कहता है कि ये सारी चीज़ें जो है पोएट के दिमाग में जो आती है वो वही चीज़ें आती है जो पीपल पहले से ही यानी कि लोग पहले से ही फील करते हैं। तो ऐसी पोएम का क्या मतलब, जो लोग पहले से फील करते हैं वो ही सिर्फ आप जो है वो कहते हो, यानी कि एक पोएट जो है उनको डिस्क्राइब करता है। फोर्थ लाइन में वो कहता है you hold things beautiful the best, तुम इन चीज़ों को यानी कि एक पोएट जो है वो क्या करता है, वो वो फाइंड करता है, क्या फाइंड करता है, वो चीज़ों में खूबसूरती को फाइंड करता है और जो बेस्ट हो सकता है उसको वो अपनी पोएम में अप्लाई कर सकता है। तो यहाँ पर उसका कहने का मतलब है कि उसको इस सब कुछ करने के बावजूद भी उसे क्या अचीव होता है, और जो बेस्ट ब्यूटी जो वो फाइंड करता है चीज़ों में उनको अपनी पोएट्री में पिरोता है, परंतु इससे उसको कुछ भी हासिल नहीं होता है।
And pace them in rhyme so side by side, और किस तरह से साइड बाय साइड मीन्स वो बोल रहा है कि उनको रिदम में पिरोता है और रिदम में रखता है। It is something nay it is much but then, ये कुछ हो सकती है या बहुत कुछ हो सकती है। कहने का मतलब है कि ये, ये इन पोएम्स को इतना अच्छा बनाकर जो पोएट रिप्रेजेंट करता है तो उसका अचीवमेंट जो है बहुत कुछ भी हो सकता है या थोड़ा भी हो सकता है, परंतु क्या हुआ उससे। Have you yourself what's best for men, तो यहाँ पर अगेन वो एक क्वेश्चन करता है और कहता है कि जो पोएट ऐसा करते हैं उन पोएट के लिए वो कहता है कि ये पोएट जो ऐसा लिखते हैं क्या इन्होंने खुद की लाइफ में उनको अप्लाई किया है, यानी कि जो बेस्ट मैन के लिए होती है, यानी कि एक, एक बेस्ट मैन बनने के लिए जो चीज़ें होती है जो वो लोगों से कहते हैं, क्या उन्होंने खुद के जीवन में उनको अप्लाई भी कभी किया है। Are you poor sick old ere your time, यहाँ पे यू जो है वो उन पोएट को कह रहा है स्पीकर, तो वह कह रहा है कि तुम क्या होगा जब पोएट जो है वो धीरे धीरे क्या हो जाता है, पुअर हो जाता है, सिक और ओल्ड हो जाता है परमानेंटली, है ना, हमेशा हमेशा के लिए क्या हो जाता है, वो बूढ़ा हो जाता है, वो गरीब और बीमार हो जाता है। Nearer one white your own sublime, कहने का तात्पर्य उसका मतलब है कि क्या फिर भी वो इतना सब कुछ करके और बूढ़ा हो जाता है, एकदम गरीब और बीमार हो जाता है, पर क्या कभी उसने अपने जीवन में ये ब्यूटीफुल, अ, जो फाइंडिंग्स करी है, मीन्स जो ब्यूटीज़ उसने फाइंड करी है अलग-अलग चीज़ों में, क्या उसका रत्ती मात्र भी वो एंजॉय कर पाता है। Then we who never have turn a rhyme, तो फिर वो क्या कह रहा है, सॉरी एक लाइन छूट गया है, near, nearer one white your own sublime, कहने का मतलब है कि क्या तुमने कुछ भी उसके बारे में या कुछ भी उन खूबसूरतियों को जो आपने शब्दों में पिरो कर एक पोएम बनाया उनको थोड़ा भी एंजॉय किया है। अगेन यहाँ पे क्वेश्चन करता है वो, then we who never have turned a rhyme sing ridings joy for me I ride, और बोला है कि वी, वी मतलब हम लवर्स जो होते हैं, पोएट जो है, जो स्पीकर जो है लवर हमारा, वो क्या कह रहा है कि हम लवर जो है हमने कभी भी कोई राइम नहीं लिखी, कभी भी कोई पोएम हमने नहीं लिखी है। और एक लवर जो होता है वो क्या करता है, वो एक पोएट की लिखी हुई सारी राइम या जो सॉन्ग होता है उनको एंजॉय करता है और तुम गाते रहो और हम जैसे जो, अ, लवर है वो अपनी राइड पे जाएँगे और तुम्हारे सॉन्ग्स को, तुम्हारी पोएम्स को गुनगुनाएँगे और लाइफ को एंजॉय करेंगे। तो अगेन वो कंपेयर करता है कि जो पोएट है उसने क्या अचीव किया है, वो अपनी ज-, जो लाइफ टाइम की जो मेहनत है जिसको, जिसके लिए उन्होंने बहुत मेहनत कर कर के मास्टरपीस क्रिएट करने की कोशिश करी है, but the poet is himself unable to enjoy the beauty of his own poem, उसकी खुद की पोएम की जो ब्यूटी है वो एंजॉय नहीं कर पा रहा है। So it is better to,
you know to love to someone. तो पोएट का कहना है, स्पीकर का कहना है कि ये तो बेहतर है कि हम किसी से लव करें and just sing the songs और poems which is written by some other person, है ना, without wasting any time in composing a rhyme. तो वो पोएट जो स्पीकर है हमारा वो क्या कह रहा है कि पोएट बनने से तो बेटर है कि हम लव करें और आ, हमारे जैसे लवर जो है वो उसका बेनिफिट उठाते हैं, उन पोएम्स को, उन सॉन्ग्स को जो है वो क्या करते हैं, एंजॉय करते हैं। So this is waste of time to you know create और कंपोज ए पोएम। एक पोएम को कंपोज करना तो फिर बेकार का टाइम हो गया। नेक्स्ट स्टेंजा में अगेन वो कंपेयर करता है अपने आप को एक ग्रेट स्कल्प्टर से, मीन्स जो मूर्तिकार होता है उससे अपने आप को कंपेयर करता है। फर्स्ट वो कहता है and you great sculptor so you gave a score of years to art her slave. वो कहता है कि किस तरह से तुम जो फोकस कर रहे हो पूरी तरीके से अपने स्कल्प्टर पर, और स्पीकर जो है हमारा वो कहता है कि इतना सारा फोकस करने के बावजूद भी कई सारे ईयर्स की जो मेहनत हो है उसको एक छोटा सा स्कोर जो है वो दे दिया जाता है और आप पूरी तरह से आर्ट के स्लेव बन जाते हो, यानी कि कला के गुलाम बन जाते हो। And that's your Venus whence we turn, uh, whence we turn to younger girl that affords affords the burn. आगे पोएट कहता है कि तुम्हारा जो क्रिएशन है, यानी कि तुम्हारी जो मूर्ति तुमने बनाई है, जो स्टेचू बनाई है, वो हो सकता है कि वो वीनस की तरह दिखने लग जाए। ये वीनस जो है वो रोमन गॉडेस है ब्यूटी की, तो ब्यूटी का सिंबल वीनस को माना जाता है। तो उसकी तरह तुम्हारी मूर्ति हो भी गई तो क्या हो गया। बट अगर हम कंपेयर करते हैं कॉमन जो गर्ल होती है, यंगर गर्ल जो केवल हार्ड मांस का पुतला होती है, यानी कि फ्लेश एंड ब्लड का, yonder means flesh and blood का जो स्टेचू होता है, मीन्स जो लिविंग गर्ल होती है वो ज़्यादा चार्म होती है, ज़्यादा खूबसूरत होती है तुम्हारे इस स्कल्पचर्स जो स्टेचू है उससे तो ज़्यादा खूबसूरत वो लड़की होती है। You acquiesce and shall I repine, what man of music you grown grey. यहाँ पर वो अगेन दूसरा कंपैरिजन जो है एक म्यूजिशियन से करता है। वो कहता है कि मेरी हालत उस म्यूजिशियन से तो बेटर ही है जो म्यूजिशियन क्या करता है, अपनी ताउम्र मेहनत करता है और म्यूज़िक बनाता है और धीरे धीरे वो भी अपनी लाइफ में बूढ़ा हो जाता है म्यूज़िक कंपोज करते करते, उससे तो मेरी लाइफ बेटर ही है। With notes and nothing else to say, उनके पास जो म्यूज़िक है उसके नोट्स होते हैं केवल और इसके अलावा कुछ भी उनके जीवन में नहीं होता है। In this your sole praise from a friend, और क्या होता है यहाँ पर, केवल और केवल सोल मीन्स क्या होता है, एक, मीन्स वन। तो यहाँ पर अगेन वो क्वेश्चन पुट करता है, कहता है your means जो योर किनको बोल रहा है, म्यूजिशियंस को बोल रहा है। तो वो कहता है कि तुम म्यूजिशियंस ताउम्र कई सारे नोट बनाते हो और कई सारी कंपोजिशंस करते हो, लेकिन उन सारी कंपोजिशंस को क्या होता है, एक छोटी सी प्रेज मिल जाती है
थोड़ी सी तारीफ़ मिलती है अपने फ्रेंड्स से और कुछ भी नहीं होता है। Greatly his opera strains intend, और ज़्यादा से ज़्यादा आप किस चीज़ पर फोकस करते हो कि जो ओपेरा होता है, यानी कि जो थिएटर में जो नाटक वगैरह ऐसी चीज़ें होती है उनके लिए तुम म्यूज़िक बजाते हो, इससे ज़्यादा और कुछ नहीं होता है। Put in music we know how fashion and I, I gave my youth but we ride in is fine in fine. यहाँ पर पोएट अगेन जो कंपेयर कर रहा है वो कह रहा है कि म्यूज़िक जो है, जैसा कि हम सब लोग जानते हैं है ना, कि जो म्यूज़िक है वो एक टाइम के बाद आउटडेटेड हो जाता है, मीन्स वो ओल्ड फैशनड हो जाता है और लोग उसको सुनना बंद कर देते। तो ऐसे म्यूजिशियन की जो सक्सेस होती है वो शॉर्ट लाइव्ड हो जाती है, क्योंकि म्यूज़िक का जैसे फैशन चेंज होता है वो आउटडेटेड होता है, उस म्यूजिशियन को याद करना लोग बंद हो जाता है। वो कहता है कि आई गेव my youth, मैंने जो अपनी जवानी है इस तरह से बर्बाद नहीं करी है, but I am riding with my, my mistress, मैं जो है वो क्या कर रहा हूँ, अपनी मिस्ट्रेस के साथ राइड कर रहा हूँ और मैं इसको एंजॉय भी कर रहा हूँ। नेक्स्ट नाइन्थ स्टेंजा में अगेन एक क्वेश्चन पुट करता है वो poet speaker, who knows what's fit for us had fate proposed bliss here should sublimate my being had I signed the blood. यहाँ पर पोएट जो स्पीकर है वो कहना चाह रहा है कि it is impossible और it is very difficult to say कि क्या होने वाला है, ये जज कर पाना कि इन फ्यूचर क्या होगा और एक पर्सन के लिए उसकी लाइफ में बेस्ट क्या होता है ये पता कर पाना मुश्किल होता है। परंतु हर एक पर्सन जो है उसको क्या करना चाहिए, एक अनदर लाइफ जो है उसकी होती है, जो उसके साथ हुआ है उसके अलावा उसकी अनदर लाइफ होती है। My being that I have sign, I signed the bond, और मेरी जो लाइफ है उसके लिए भी मैंने कोई बॉन्ड साइन किया है, यानी कि कुछ चीज़ें फिक्स करी है, अगर वो मुझे नहीं मिलती है, जो डिज़ायर है मेरी वो फुलफ़िल नहीं होती है, वो कहता है कि अगर ये सारी डिज़ायर जो मेरे अंदर है वो फुलफ़िल नहीं हुई, परंतु यदि स्पीकर की ये सारी डिज़ायर पूरी होती है तो वो कहता है कि मैं बहुत एंजॉय करूँगा, यानी कि सुप्रीम एंजॉय करूँगा मैं अपनी ब्लीस का, ब्लीस मीन्स परम आनंद का बहुत आनंद उठाऊँगा अपनी लाइफ में। नेक्स्ट लाइन में कहता है still one must lead some life beyond. एक लाइफ ख़त्म हो गई तो क्या हुआ, मीन्स एक अगर मकसद आपका पूरा नहीं हुआ तो क्या हो गया, आपके लिए दूसरी लाइफ जो है वर्ल्ड में इंतज़ार कर रही है। मीन्स अगर आप एक चीज़ में फेल्योर हुए हैं इसका मतलब ये हुआ है कि आपके लिए दूसरी, दूसरे वर्ल्ड की यानी कि दूसरी दुनिया की जो दरवाजे हैं वो खुल जाते हैं, उसमें आपको सफलता मिल जाएगी। As we know that our speaker is a failure in the love, means he, he feels that अच्छा हुआ कि मैं फेल हो गया अपने लव में, सो that another, uh, जो वर्ल्ड है is open for me, मेरे लिए दूसरा दुनिया जो है वो खुल गई है। Have a bliss to die with dim discreet. यहाँ पे डिम डिस्क्रीट का मतलब जो हो रहा है वो हो रहा है कि कोई नहीं जान पाता है फ्यूचर के बारे में, भविष्य के बारे में कोई नहीं जानता है। वो एक्सपेक्ट एक्सपेक्ट कर रहा है एक ग्लोरी को, एक ऐसी ग्लोरी जो डेथ के बाद उसको मिलने वाली है, और कह रहा है कि वो शायद मुझे मिल जाए। भविष्य किसने जाना है और भविष्य के बारे में कौन जानता है। This foot once plant planted on the goal. यहाँ पर वो अपने गोल की जो लव को अचीव करने वाला जो गोल है उसके बारे में बात कर रहा है। कहता है कि बाय हैविंग this ride और he feels he achieved enough and won the garland of victory for now. वो कहना चाह रहा है, क्या कहना चाह रहा है कि जो गोल है उसका, उसके लिए उसने फिर से अपने पैर जमा लिए उसके लिए। And that is his glory garlanded round my soul. और कह रहा है कि इसके लिए जो गार्लैंड है, है ना, यानी कि जो फूल की माला है, यानी कि जीत की जो माला है वो मेरे गले में डल गई है। Could I descry such try and taste, है ना। यहाँ पर उसका कहने का जो मतलब हो रहा है, वो बोलना चाह रहा है कि जो राइड वो उसके साथ कर रहा है उस राइड से उसको काफ़ी कुछ अचीव हुआ है। और उसने क्या किया है, उसने किया है आ, कि जो फॉरवर्ड आने वाले मीन्स आने वाला जो समय है, आने वाला जो समय है उस समय के लिए उसने एक ग्रेटर ब्लीज जो है वो अचीव कर लिया है, यानी कि बहुत ज़्यादा परम आनंद उसने अचीव कर लिया है, इसका टेस्ट वो चख सकता है। आगे कहता है I sink back shuddering from the quest. यहाँ पर क्वेस्ट का मतलब जो है एक प्रतियोगिता की वो बात कर रहा है, एक तरह से हम बोल सकते हैं कि एक ऐसी प्रतियोगिता जिसमें वो दाखिल हुआ था, ठीक है, जिसमें वो दाखिल हुआ था। वो कहता है कि वो फील करता है, काफ़ी घबराया हुआ वो फील कर रहा है इस अचीवमेंट के ऊपर जो लास्ट राइड उसको उसकी मिस्ट्रेस के साथ मिली है, इसमें वो घबराया हुआ है, लेकिन उसको ये खुशी भी है कि उसको एक लास्ट राइड का मौका मिल गया है। Earth being so good would heaven seem best. अब उसके लिए क्या लग रहा है, जो धरती है वो बहुत सुंदर उसको प्रतीत हो रही है, क्योंकि वो कहता है कि जो स्वर्ग क्या इससे भी सुंदर होगा, क्योंकि आज उसकी मिस्ट्रेस, उसकी लव लेडी उसके साथ है और इसलिए उसको धरती स्वर्ग से भी बेहतर प्रतीत हो रही है। वो उसका कहने का सीधा सा मतलब एक क्वेश्चन है कि क्या वाकई में स्वर्ग इतना सुंदर है जितना कि आज धरती है। Now heaven and she are beyond this ride. वो कहते हैं कि इस राइड के बाद अगर हम मर भी जाएंगे तो मरने के बाद हम स्वर्ग में यूनाइट होंगे, वापस से एक हो जाएंगे, यानी कि वो बिलीव करता है कि मरने के बाद हम दोबारा से वापस मिलेंगे। In the last stanza of the poem, the poet says that, and yet she has not spoke so long. यहाँ पर वो वापस से उसने ऑब्जर्व किया है, क्या ऑब्जर्व किया कि उसकी मिस्ट्रेस जो है उसको नोट किया है उसने कि वो एक भी शब्द बोल नहीं रही है, यानी कि अभी तक उसने एक भी शब्द बोला नहीं है। What if heaven be that fair and strong at life's best with our eyes upturned. उसका सेकंड लाइन में उसका कहने का मतलब है कि उसकी जो कंपनी है, उसकी मिस्ट्रेस की यानी कि लेडी लव की जो कंपनी है उसके लिए, यानी कि उसका जो साथ है वो बेटर है उस हेवनली ब्लिस यानी कि स्वर्ग का जो परम आनंद है उससे भी उसके लिए बेहतर है। थर्ड फोर्थ लाइन में वो कहता है at life's best with our eyes upward whither life's flower is first discerned. वो कह रहा है कि जो लोग हैं वो क्या करते हैं, वो हमेशा ऊपर की तरफ देखते हैं और क्या ढूंढती है उनकी आंखें कि स्वर्ग कहाँ पर है इस आसमान में। लेकिन यहाँ पर जो स्वर्ग उसने सिंबॉलिक, अ, अ, मीनिंग में यूज़ किया है, तो उसका सिंबॉलिक मीनिंग क्या है कि जो बेस्ट जो अचीव कर सकता है मेन, यानी कि बेस्ट जो इमेजिन कर सकता है वो क्या है, वो स्वर्ग है। सबसे बेहतर चीज़ जो है अगर दुनिया में, अ, इस यूनिवर्स में जो कि एक इमेजिन्ड, अ, चीज़ है वो क्या है, वो स्वर्ग है। सबसे ज़्यादा इमेजिनेशन, सबसे बेस्ट इमेजिनेशन जो है इंसान की वो क्या है, स्वर्ग। इसलिए वो बोल रहा है कि अपनी जो मिस्ट्रेस है उसके साथ वो सबसे हैप्पीएस्ट मोमेंट जो है वो अर्थ पर गुजार रहा है, तो अर्थ उसके लिए सबसे बेस्ट प्लेस जो है वो साबित हो चुका है। We fixed so ever should so abide, what if we still ride on we two with life for ever old yet new. आगे वो कह रहा है कि वो फील कर रहा है कि यदि ये राइड जो है वो कंटिन्यू चलती रही, वो फिक्स हो गई, हमेशा हमेशा वो चलती रही और इस राइड में हम दोनों एक साथ चलते रहे, तो जो लाइफ है वो कभी भी ओल्ड नहीं होगी, यानी कि कभी भी हम बूढ़े नहीं होंगे, बल्कि ये नई और नई हो जाएगी और हमेशा तरोताज़ा रहेगी। Change not in kind but in degree. Change तो नहीं होगा, जीवन बदलेगा नहीं, लेकिन डिग्री मीन्स हम एक नए लेवल पर जो है वो पहुंच जाएगा, पहुंच जाएंगे हम। The instant made eternity and heaven just prove that I and she ride ride together forever ride. यहाँ पर पोएट जो है वो कहना चाह रहा है कि जो, अ, जो रिक्वायरमेंट है उसकी, वो रिक्वायरमेंट क्या है उसकी, वो रिक्वायरमेंट उसका लेडी लव था जो उसको आज मिल गया है। वो महसूस करता है कि कोई बदलाव जो है वो होने की ज़रूरत नहीं है, ना ही उसको ज़रूरत है कि वो, अ, मतलब स्वर्ग में जाए। वो स्वर्ग में जाने की उसकी बिल्कुल लालसा नहीं है। वो कहता है कि अगर ये राइड कंटिन्यू चलती रही तो ये राइड उसको बहुत पसंद है और उसकी मिस्ट्रेस के साथ रहना उसको बहुत पसंद है। वो विश करता है, वो चाहता है कि ये हर एक मोमेंट जो उसकी ज़िंदगी में आ रहा है और जिसको वो एंजॉय कर सकता है उसकी इटर्निटी से, वो उसको फील करना चाहता है इस लास्ट, लास्ट राइड को। और फॉर एवर मीन्स हमेशा हमेशा के लिए वो क्या चाहता है, उस राइड को चाहता है। टेंथ और इलेवेंथ लाइन में वो जो कहना चाहता है वो कहता है and heaven just prove that I and she, जो अर्थ है, जो धरती है, वो कैसी हो चुकी है? वो हो चुकी है स्वर्ग की तरह। मीन्स धरती अब उसको स्वर्ग की तरह प्रतीत हो रही है और वो कहना चाह रहा है कि राइड ऐसे ही हमेशा हमेशा के लिए चलती रहे, कभी ये राइड ख़त्म ना हो, कभी ये यात्रा जो हम चल रहे हैं एक साथ वो कभी ख़त्म ना हो। तो निश्चित तौर पर ही जो धरती है उसे कैसी फील होती है, स्वर्ग की तरह फील होती रहेगी, यानी कि स्वर्ग का जो आनंद है, जो परम आनंद है, उसको इस धरती पर मिलता रहेगा। होप ये पोएम आपको अच्छे से समझ में आई होगी। इसका सेकंड पार्ट है ये, और फर्स्ट पार्ट जो मैंने अपलोड किया है आपने वो देखा होगा, अगर नहीं देखा है तो उसका डिस्क्रिप्शन, उसका जो लिंक है मैं इसके डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप उसको देखिए, स्टार्टिंग से देखिए, दोनों वीडियो को एक साथ देखिए। I am sure that you will enjoy this poem. And आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much.